अध्याय एक, भाषा, अध्ययन बिंदु, भाषा भाषा के रूप, अध्याय विवरण। हम बोलकर तथा लिखकर अपनी बात समझा सकते हैं। हम सुनकर तथा पढ़कर दूसरों की बात समझ सकते हैं। कुल्फी वाला बोलकर कुल्फी बेच रहा है। कुल्फी ले लो, कुल्फी। हम अपनी बात दूसरों को बोलकर समझाते हैं। लिखकर, अध्यापिका जी लिखकर सवाल समझा रही हैं। हम अपनी बात दूसरों को लिखकर समझाते हैं। सुनकर, बच्चे सुनकर कहानी का आनंद ले रहे हैं। हम दूसरों की बात सुनकर समझते हैं। पढ़कर, दादाजी पढ़कर देश विदेश के समाचार जान रहे हैं। हम दूसरों की बात पढ़कर समझते हैं। अपनी बात दूसरों को समझाने और दूसरों की बात को समझने का साधन भाषा कहलाता है। भाषा के रूप, भाषा के दो रूप होते हैं। पहला मौखिक भाषा, दूसरा लिखित भाषा। मौखिक भाषा, बोलना, सुनना। लिखित भाषा, लिखना, पढ़ना। बोलकर बात को समझाना और सुनकर समझना मौखिक भाषा होती है। लिखकर बात को समझाना और पढ़कर समझना लिखित भाषा होती है। विशेष, पशु पक्षियों की भी अपनी भाषा होती है, किंतु हम उसे समझ नहीं पाते। जैसे भौं भौं, डेचू डेचू, मैं मैं। आओ दोहराएँ। अपनी बात दूसरों को समझाने और दूसरों की बात को समझने का साधन भाषा कहलाता है। भाषा के दो रूप होते हैं, मौखिक भाषा और लिखित भाषा। बोलकर बात को समझाना और सुनकर समझना मौखिक भाषा होती है। लिखकर बात को समझाना और पढ़कर समझना लिखित भाषा होती है।